सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से Professional Dashboard Kaise Hataye। तो अगर आप भी अपने इंस्टाग्राम से Professional Dashboard हटाना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों Professional Dashboard हटाने के लिए सबसे पहले आपको अपने इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने अपने इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर आपको अपने इंस्टाग्राम के प्रोफाइल पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर Professional Dashboard आ रहा है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप इसको परमानेंटली हटा सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे कोने में आपको तीन लाइन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये सारी सेटिंग मैं आपको इंस्टाग्राम ऐप से बता रहा हूँ, ना कि इंस्टाग्राम लाइट से। तो अगर आप लोग इंस्टाग्राम का लाइट वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो फिर आपको ये सेटिंग नहीं मिलेगी। जैसे आप सेटिंग एंड प्राइवेसी में आएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन दिख जाएगा क्रिएटर टूल्स एंड कंट्रोल, और यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर प्रोफेशनल्स। तो अगर आपने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर Professional Dashboard इनेबल किया हुआ है तो आपको ये ऑप्शन ज़रूर मिल जाएगा। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे आप आइए, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्विच अकाउंट टाइप, तो अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्विच टू बिजनेस अकाउंट और दूसरा है स्विच टू पर्सनल अकाउंट। तो आपको यहाँ पर स्विच टू पर्सनल अकाउंट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ मैसेज शो होगा, तो इस मैसेज को इग्नोर कीजिए और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा switch to personal account red colour में, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर लोडिंग हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लेगा बस। अब देखिए यहाँ पर आ चुका है स्विच्ड टू पर्सनल अकाउंट और यहाँ पर जो ऑप्शन था फॉर प्रोफेशनल वाला वो भी यहाँ से गायब हो चुका है। अब चलिए हम लोग देख लेते हैं कि Professional Dashboard हटा या नहीं। तो यहाँ पर बैक आते हैं और देखिए यहाँ पर जैसे आप रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर आपका जो Professional Dashboard है वो परमानेंटली रिमूव हो जाएगा। केवल एक मिनट का काम है। तो इस प्रकार से आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से Professional Dashboard हटा सकते हैं और अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को दोबारा से पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।